प्रश्न एक, सुधीर ने एक कोट चार हज़ार पाँच सौ रुपया मूल्य के खरीदे, उसे बिक्री करके छः प्रतिशत अतिरिक्त देने पड़े। तो बताइए कि सुधीर ने कोट खरीदने में कुल कितने रुपए लगाए। तो कोट का मूल्य कितना दिया हुआ है? कोट का मूल्य बराबर दिया हुआ है चार हजार पाँच सौ रुपया। कोट का मूल्य कितना दिया हुआ है? चार हजार पाँच सौ रुपया। उसे बिक्री करके छः प्रतिशत अतिरिक्त देने पड़े। तो बिक्री कर कितना है? बिक्री कर बराबर है छः प्रतिशत। बिक्री कर कितना लग रहा है? छः प्रतिशत। तो लिखेंगे बिक्री कर सहित, बिक्री कर सहित कोट का मूल्य, बिक्री कर सहित कोट का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा? तो चार हजार पाँच सौ जोड़ चार हजार पाँच सौ का छः प्रतिशत। तो बिक्री कर सहित कोट का मूल्य कितना हो जाएगा? चार हजार पाँच सौ जोड़ चार हजार पाँच सौ का छः प्रतिशत, यानी छः प्रतिशत लग रहा है बिक्री कर, तो किस पे लग रहा है? तो चार हज़ार पाँच सौ पे छः प्रतिशत, यानी चार हज़ार पाँच सौ में चार हज़ार पाँच सौ का छः प्रतिशत को जोड़ देंगे तो क्या निकल जाएगा? बिक्री कर सहित कोट का मूल्य। तो चार हज़ार पाँच सौ जोड़ चार हज़ार पाँच सौ का छः बटा सौ लिख लेंगे, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ आ जाएगा। प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में क्या आएगा? सौ आएगा। तो दो शून्य से दो शून्य काट लिए, का मतलब गुना होता है, तो इस तरह हम काट सकते हैं। तो आ गया चार हजार पाँच सौ जोड़ पैंतालीस छक कितना होता है? पैंतालीस छक छः पचे तीस, हाथ में रहा तीन, छः चौक चौबीस तीन, देखिए छः पचे तीस, हाथ में रहा तीन, छः चौक चौबीस तीन सत्ताईस, यानी दो सौ सत्तर रुपया। इसको जोड़ देंगे तो शून्य सात पाँच दो सात और चार कितना आ गया? चार हजार सात सौ सत्तर रुपया। तो बिक्री कर सहित कोट का मूल्य यही पूछ रहा था। देखिए उत्तर आ चुका है चार हजार सात सौ सत्तर रुपया। तो सुधीर ने कोट खरीदने में कुल कितने रुपए लगाए? तो लिखेंगे अतः सुधीर ने सुधीर ने कोट खरीदने में सुधीर ने कोट खरीदने में चार हजार सात सौ सत्तर रुपये लगाए। सुधीर ने कोट खरीदने में कुल कितना रुपया लगाया है? चार हजार सात सौ सत्तर रुपया।